जय माता दी दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अगर आपको लगे कि वीडियो शेयर किया जा सकता है, किसी की मदद की जा सकती है अंक गणित के क्षेत्र में, तो वीडियो को साझा, वीडियो को शेयर ज़रूर करें। कल का जो रिजल्ट था, दिल्ली बाजार इक्यावन के साथ खेल शुरू किया, फरीदाबाद पचपन के साथ रहा, गाजियाबाद में बासठ खुला है, गली में तिरसठ खुला है और दिशावर ने आज सुबह फिर अपनी चौरानवे की पलट उनचास खोली है। अब यहाँ से अंक गणित किस राह चल सकता है, कौन से अंक, कौन सी जोड़ियां आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं, आपको वीडियो में अच्छे से सुनने को, समझने को ज़रूर मिलेगा। कल जो मैंने आपको खेल बताया था उस पर प्रभु राम जी की कृपा इतनी बढ़िया बरसी कि दिल्ली बाजार में आपकी विद लोकेशन पंद्रह जो मैंने दी थी इक्यावन के रूप में पास है, इक्के का अंक पास है कि भैया इक्का खुलने की समीकरण बन रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर जो भी प्रॉफिट मिला या जो भी चीज़ें देखने को मिली, उसके बाद खेल बिल्कुल विपरीत दिशा में चलता रहा। हमें नौ पे विश्वास था तो नौ हमारा बाद में दिशावर में यहाँ पे खुला है, क्रॉसिंग भी हमारी यहाँ पर पास हुई है। राम जी ने यहाँ पर जाकर कृपा बरसाई है सुबह सुबह कि भैया खाली हाथ नहीं जाने दूंगा, कुछ ना कुछ प्रसाद लेकर जाओ। तो अपना जिसका भी जो भी फ़ायदा हुआ हो दिल्ली बाज़ार देखने के बाद, मेरी श्री गणेश में भी गेम पास हुई है। लोगों ने बताया कि बाबा जी आपने जो उनसठ पंचानवे निकाली थी वो आपकी श्री गणेश में गई है। जो आप नहला बता रहे थे कि नहला अच्छा रह सकता है पूरे दिन, हमने उसका इस्तेमाल किया है। कई लोग बता रहे थे कि बाबा जी मैंने नहले को छः में घुमा के भी काम किया है। तो सबके अपने अपने खेल हैं, मैं उसको पासिंग नहीं मानता। मैं बस ये चीज़ कहता हूँ, आपने अपनी समझदारी दिखाई, आप इनाम के हकदार हो, आप जीत के हकदार हो, क्योंकि आपने खेल को समझा। जो भाई खेल समझेगा वो खेल बनाने में भी बिल्कुल बढ़िया एकदम तत्पर चलेगा, चीज़ें उसको मिलेंगी ही मिलेंगी। क्योंकि जब चीज़ें आप अपने द्वारा करते हो तो आपको सीखने को भी मिलता है, आपको जीतने को भी मिलता है, और अब जब आप हारते हो तब आप और ज़्यादा सीखते हो कि भैया ये चीज़ें ऐसे करनी है अगली बार। तो ये है अंक गणित की ताकत। अगर अंक गणित पर अच्छे से फोकस करोगे तो चीज़ें आपके हिस्से में ज़रूर कहीं ना कहीं से आएंगी। कल एक वीडियो मैंने बनाया है कि भैया क्या हमें सट्टे से लॉस कवर हो सकता है, लॉस क्यों होता है, एक वीडियो वो भी देख लेना, अपने दूसरे चैनल पर मिल जाएगी आपको। और टेलीग्राम की कई लोग बोलते हैं कि बाबा जी kundu baba के नाम से बहुत सारे टेलीग्राम हैं, तो भाई टेलीग्राम तो मेरे नाम से बहुत सारे बने हैं। जिन बेचारों ने अपने टेलीग्राम चैनल अपने अपने नाम से बनाए थे, आज वो kundu baba के नाम से चला रहे हैं और वहाँ पर मेंबरशिप चला रहे हैं, आफ्टर पास चला रहे हैं, बुकिंग चला रहे हैं वहाँ पे कि भैया लाओ गली की पहले बुकिंग करा दो। तो आपको उन सब चीज़ों से बचना भी है, क्योंकि समझदारी यही कहती है कि अगर आपने अंक गणित सीखना है, समझना है, फ़ायदा लेना है तो आपको वीडियो देखनी है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक डाल देता हूं मैं कभी कभार, वहां पर जुड़कर मेरे साथ रह सकते हो। और जल्दी ही आपके लिए बढ़िया बढ़िया वीडियोस पर काम कर रहा हूं, कुछ नई नई ट्रिक्स आपको दिखा दूंगा, बता दूंगा, जो आपको हमेशा काम करके देखने को मिलेंगी। अब यहाँ से आज के अंक गणित पर एक विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। तो दोस्तों आज का जो अंक गणित है, जो दो तीन दिन से मैं खेल को समझ रहा हूँ, देख रहा हूँ, उसमें एक चीज़ कॉमन लग रही है कि कंपनी नहले पे और छः पे घर बनाना शुरू कर रही है, दोबारा से जोड़ियां खोलना शुरू कर रही है। कल आपने दो बार छः का अंक देखा, एक बार नहले का अंक देखा, और अगर श्री गणेश भी जोड़ लोगे तो दो बार नहले का अंक हो जाता है। इससे पुराने दिन में जाओगे तब भी आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा, नौ खुल गया दो बार। उससे पुराने दिन में जाओगे तो भी आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा कि छः और नौ एक एक दो दो बार खुले हुए हैं। तो इन चीज़ों को अपने ध्यान में रखना पड़ता है, चीज़ों को समझना पड़ता है कि नौ छः गेम लेके आ रहे हैं तो हम इनके साथ अपना एक दो दिन लेकर चलते हैं कि कहीं हमें पासिंग दिला सकते हैं। और लॉस कवर होना इसी का उदाहरण है कि भैया आपको जीत जब भी मिलेगी जब आप किसी अंक पर विश्वास दिखाओगे, कुछ जोड़ियों पर दो तीन दिन विश्वास दिखाओगे, तभी आप जीत पाओगे, तभी आपको जीत मिल पाएगी। अब ये चीज़ें आपको समझनी है कि कौन से अंक पर विश्वास दिखाकर कैसे खेलना है, कैसे नहीं खेलना, क्योंकि लागत आपकी लगनी है, धैर्य आपका चेक होगा, प्रसाद राम जी के द्वारा दिया जाएगा, फल आपको कुदरत देगी कि भैया इसने अपना धैर्य दिखाया तो चीज़ें इसको देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। अब क्रॉसिंग में यहाँ पर पाँच का अंक बेहतरीन बन रहा है, इसके बाद इसके बाद चार का अंक लाजवाब है। पिछले हफ्ते देखने को मिला satta बढ़िया खुला शनिवार रविवार के दिन, तो आज भी satta खुलने के चांस बन रहे हैं। साथ में हमारा इक्के का अंक, इक्के का अंक हमारा कल भी हमें यहाँ पर पासिंग दे के गया था, हरूफ पास हुआ था विद लोकेशन, क्रॉसिंग में पंजा नहीं था जिस वजह से क्रॉसिंग पास नहीं हुई थी। तो ये चीज़ें हैं जो क्रॉसिंग में आपको ताकत दे सकती हैं। गेम अच्छी है, जोड़ियाँ काफ़ी अच्छी हैं, जो यहाँ पर खेल खुला हुआ है उसका ध्यान रखकर जोड़ियाँ बनाई हैं। इसके अलावा ये जो क्रॉसिंग बनाई है, इसके अलावा रविवार का ध्यान रखा है, जोड़े का ध्यान रखा है। तो जो चीज़ें आपका काम करके दे सकती हैं उन सब चीज़ों का ध्यान में रखकर आपके लिए मैं बातें बता रहा हूँ। अब यहाँ पर एक चीज़ कॉमन है कि भैया बाईस तारीख है आज, तो बाईस तारीख है तो जोड़े के चांस रहेंगे। और एक चीज़ याद रखना, जैसी अभी हवा चल रही है, जैसी अभी हवा चल रही है कि दिशावर चौरानवे के बाद उनचास, फरीदाबाद पचपन, इसके अलावा गली में एक दिन पुराना देखोगे तो ग्यारह खुली दिखेगी। तो ये हवा जो है, ये हवा अभी आपको एक दो बार तीन बार जोड़े खुलते देखने को दिखा सकती है। चांस बन रहे हैं कि जोड़े अभी खुलेंगे या फिर जोड़े की गेम जरूर खुलने के चांस बनेंगे। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखकर अपना खेल चलाना है कि अगर आपको लगता है ना कि भाई सारी जोड़ियों को साइड करो मैं जोड़े ही खेलूंगा, तो आप अपना दो चार पाँच गेमों में विश्वास दिखा सकते हो।
अगर आपको लगता है कि यार ये वाला अंक मेरा भाग्यशाली हो सकता है, लक्की हो सकता है, तो मैं इसके जोड़े खेलूंगा। जैसे मान के चलो पचपन जो पंजा है, पंजा किसी का लक्की होगा तो वो पंजे की पचास जीरो पाँच कर लेगा, पंजे की राशि सौ होती, डबल जीरो होती है, वो कर लेगा और पचपन कर लेगा, तो उसका जोड़ा खुलने के चांस अगर खुले जोड़े उसमें से तो उसका काम डल सकता है। इसके अलावा वो जोड़ियाँ खेल लेगा। तो ये सिंपल से पैटर्न्स होते हैं, ट्रिक होती है ये, जो हमें समझनी पड़ती है, जो हमें गेम में डालनी पड़ती है। अब यहाँ से फटाफट फटाफट खेल को बढ़ाऊंगा आगे। दिल्ली बाज़ार की बात करूंगा। दिल्ली बाज़ार में इक्यावन के ऊपर क्या कुछ खास रह सकता है, तो देखो दोस्तों इक्यावन के ऊपर आपका पैंतालीस का समीकरण लाजवाब तरीके से काम कर सकता है, साथ में उनसठ का समीकरण बेहतरीन काम करके दे सकता है। इस लोकेशन में मैं पंजे के साथ जाऊंगा, मुझे लगता है कि पंजा यहाँ पर वापस से खुलने वाला है, चांस बनाकर दे सकता है। एक और चीज़ सुन लेना कि पंजा जो है वो ज़ीरो की फैमिली होता है, और मैं कितनी ही बार आपको बता चुका हूँ कि रविवार के दिन ज़ीरो पंजा सक्रिय हो जाते हैं, खुलने के समीकरण बनते हैं। अभी जिस प्रकार से कंपनी ने इक्यावन पचपन खोला और श्री गणेश में उनसठ खोला है ना, उसको ध्यान में रखते हुए पंजा ही बेहतरीन अंक है, काम करके दे सकता है। अगर ज़ीरो खुल जाए तो मुझे माफ़ कर देना, मैं जहां पर आपको ले जा सकता हूं, जितना मैं देख सकता हूं उतना ही आपको दिखा भी सकता हूं। मैं उससे एक्स्ट्रा आपको कुछ बताऊंगा नहीं कि भैया ये कर लो वो कर लो, क्योंकि जो चीज़ें मैं समझ सकता हूँ वही समझाने में मैं अपने आप को मानता हूँ कि भैया मैं जो समझाऊँ वही समझाऊंगा, लोगों को फ़ायदा हो सकता है। अब यहाँ से फरीदाबाद में पचपन के ऊपर क्या कुछ कर सकते हैं, तो भैया देखो पचपन के ऊपर आप खेल में लेके जा सकते हो सत्तावन पिचहत्तर, जो कि एक बेस्ट जोड़ी है। इसके अलावा बावन का समीकरण भी लाजवाब तरीके से काम कर सकता है। इस लोकेशन में भी पंजा अगर रखोगे तो ज़्यादा फायदे में रहोगे। हो सकता है पंजा अपना हरूफ वापस से रिपीट मार दे, सत्तावन बावन के साथ खुल जाए। हो सकता है एक पंजा दुग्गी में घूम जाए, काम करके दे सकता है। हो सकता है पचपन की बाईस देखने को मिल जाए, हो कुछ भी सकता है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा चांस रहेंगे वो आपके सामने है कि भैया सत्तावन बावन पंजे के साथ लाजवाब तरीके से काम करके दे सकती है। अब यहाँ से बढ़ते हैं गाज़ियाबाद की तरफ। गाज़ियाबाद में बासठ के ऊपर क्या कुछ कर सकते हैं हम, तो देखो बासठ के ऊपर आप रखना चाहते हो तो छियासठ का जोड़ा रख लेना, मेरी तरफ से गिफ्ट रहेगा आपको। छियासठ की फैमिली का ही इकसठ आपको मेरी तरफ से गिफ्ट रहेगा। इसके अलावा बासठ का आपको बानवे भी देखने को मिल सकता है, या फिर पैंसठ भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसे रख लेना, ये आपके लिए काम करके दे सकता है। छः के अंक पर विश्वास दिखाना, यहाँ पर छः आपको मदद करेगा जोड़ियाँ बनाने में, छः मदद करेगा आपको खेल को चलाने में। तो यहाँ पर गाज़ियाबाद तीन जोड़ियों में कवर कर दी है, बता दिया है मुंह से कि भैया इस तरीके से चीज़ें काम करके दे सकती हैं। तो समझदार के लिए क्या होता है, इशारा काफ़ी होता है। तो जब समझदार इशारा देख लेगा, समझ लेगा, तो अपना खेल बना लेगा। अब यहाँ से बढ़ते हैं आगे गली की तरफ। अब गली में भैया ग्यारह के ऊपर तिरसठ खोल दी कंपनी ने। तिरसठ खोलने का मतलब है कि कंपनी या तो यहाँ पे छक्के के साथ पंजा भेज सकती है, या कंपनी यहाँ पर आपका तिरसठ का तिहत्तर कर सकती है। काफ़ी अच्छी जोड़ी है, चांस बनाएगी। अगर बात रहेगी अंक की तो भैया छः पे ज़्यादा विश्वास दिखाऊंगा। ये छः रिपीट होता देख रहा हूँ, ये छः के चांस दोबारा देख रहा हूँ, इसलिए पैंसठ के साथ कवर कर दिया है, तिहत्तर के साथ कवर कर दिया है। ये पैंसठ खुलने के चांस भी काफ़ी अच्छे रहेंगे, तिरसठ की वजह से, बासठ की वजह से, पचपन की वजह से, तो काफ़ी बढ़िया चांस हैं।
अगर ये जोड़ी कहीं भी खुलती है तो आप समझ जाना कि kundu baba ने काफ़ी मेहनत करी थी, लेकिन गली में इस जोड़ी के सबसे बेस्ट चांस बन रहे हैं। पैंसठ आपको ऑल डे बेस्ट रहेगी। अब चीज़ें देख लो, समझदार के लिए है ये, अगर समझ लोगे तो आपको फ़ायदा मिल सकता है। और ज़रूरी नहीं है कि ये पास होगी, हो सकता है फेल हो जाए, लेकिन जो समीकरण है, जो संकेत हैं, अगर उनको समझ लिया ना तो फिर राम जी कृपा करेंगे ही करेंगे, क्योंकि राम जी बड़े ध्यान से देखते हैं, बड़े तसल्ली से देखते हैं कि कौन इशारों को समझ रहा है, कौन चीज़ों को समझ रहा है, कौन चीज़ें समझ के कर रहा है या फिर कौन चीज़ों को बेमाने ढंग से कर रहा है, ज़बरदस्ती कर रहा है। जो समझ के करता है, जो ठीक से करता है, उसका रिजल्ट एकदम तय है कि वो अपना बढ़िया लाभ लेगा ही लेगा। अब यहाँ से दिशावर में उनचास के ऊपर फटाफट से काम कर लेते हैं। तो दिशावर में उनचास के ऊपर एक ही चीज़ नोट करने में आई है कि यहाँ पे नहला रिपीट होने के समीकरण काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन नहले के जो चांस बन रहे हैं सबसे ज़्यादा वो अंठानवे पे, उनतालीस पे और एक छियानवे पे बनेंगे। एक नज़र मार लेना अगर पसंद आए तो। बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि बाबा जी आप पांच जोड़ियाँ दे दिया करो, बस हमारी गेम पास हो जाएगी, आपका खेल बहुत बढ़िया है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये सब आपका प्यार है, आशीर्वाद है कि चीज़ें इतने बढ़िया तरीके से निकल कर आती हैं, चीज़ें आपको समझ में आती हैं। बहुत सारे लोग तो सोचते हैं कि यार ये कितनी जोड़ियां बता के चले जाते हैं, कैसे खेल बताते हैं, इतनी जोड़ियों में तो कोई भी गेम पास करवा देगा। लेकिन जो समझदार है उसे पता है कि विद लोकेशन खेल बताया जा रहा है, हर एक चीज़ पर बारीकी से नज़र मारी जा रही है कि भैया आप ये करें, ये ना करें, ये आपकी अपनी चॉइस है। क्रॉसिंग से किसी का भी लेना देना नहीं है। क्रॉसिंग में जो क्रॉसिंग खेलता है या क्रॉसिंग के जो अंकों का इस्तेमाल कर रहा है वो अपनी जगह बैठा हुआ है। मैं तो हमेशा कहता हूँ कि भैया जिसको जहाँ से बढ़िया चीज़ें मिल जाए वो अपना सर माथे लगा के स्वीकार कर ले। एक अच्छी वीडियो आपको सौंप दी है, राम जी इस पर कृपा कर दें, बढ़िया सी आपका फ़ायदा हो जाए, यही मेरी प्रार्थना है, यही मेरी चाहत भी है कि कल बढ़िया से मिलें। सोमवार का दिन एक अच्छा सा ऊर्जा भरा हो कि आपकी गेम पास हुई है। इन्हीं शब्दों के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। कल फिर मिलूंगा नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी भाइयों को राम राम, नमस्कार, ढेर सारा प्यार।